नमस्कार दोस्तों बहुत सुनुईल कुमार आसके लेक्टिकल चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों दोस्तों बेंडिंग मशीन की हमारी वीडियो हैं उस पर कुछ कमेंट ऐसे आये हैं जिन्होंने कहा है कि स्पार्टन की जो SBM 42 है जो जिसमें proximity sensor लगे होते हैं उसके diagram के बारे में हम आपको बताएं तो हमने यह कोसिज किया है कि हम आपको उसकी हर एक detail के बारे में बताएंगे तो उसका diagram बनाने में थोड़ा time लगता है बहुत जादा time लग जाता है थोड़ा तो क्या कह सकते हैं तो हमने diagram को पहले ही दिक्कत नहीं होगी और दोस्तो ऐसी ही interesting वीडियो के लिए special construction side से जुड़ी हुई चाहे वो electrical हो या mechanical हो अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को subscribe जरूर करें और अगर आपने subscribe कर लिया तो please bell icon भी प्रेस करें जिससे कि हमारी वीडियो आपको continue मिलती रहे और प्लीज हमारी वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो उसको like करना भी ना भूले तो आप शुरू करते हैं तो दोस्तों यह sbm42 है हमने कोशिश किया है कि आपको यह board पूरा दिखाए दे तो sbm42 की है यह machine spartan की और इसमें लगे है proximity sensor पहले हमने क् सब्सक्रास में जो limit switch लगे रहते थे वह थे इसमें limit switch आपको देखने को नहीं मिलेगा इसमें मिलेंगे proximity sensor दो proximity sensor इसमें लगे रहते हैं तो इसका यह उपर हमने control desk बनाया है जहां पर यह इसका पैनल रहता है operating system का जिसमें एक हमें indicator मिल जाता है एक हमें forward का button मिल जाता है यानि push button और यह push button NO होता है और यहां पे इसमें दोनों लगे रहते हैं यह होता है reverse का push button और एक emergency इसमें यहां पे रहता है और एक emergency इसमें side में रहता है तो यहां से सुरू कर देते है 415 Volt AC हम देंगे Transformer में यह हमने Transformer बनाया है तो इसकी जो Input है वो 415 Volt की है इसमें जाएंगे 415 Volt AC और इसमें से 2 Winding हमें मिलती है एक Winding से हमें मिलेगा यह Primary Winding होती है जिसमें हमें Input देते है और यह Secondary Winding होती है पहले ड्रोइंगों में हमें 24 Volt लिखा मिलता था तो इसमें 25 Volt लिखा हुआ मिल रहा है तो इसमें एक Winding 25 Volt की हो गई और एक 60 Volt की हो गई यहाँ पे हमें AC ही मिलते है वोल्टेज यह भी ध्यान रखें तो पहले ब्रेक काई किलियर कर लेते हैं तो 60 Volt यह हमारे Rectifier में चले जाते हैं यह Rectifier है तो Rectifier में चले जाने के बाद में यह AC से DC Convert हो जाते है और यह Volt 60 ही रहते है बस यह Convert हो जाते है AC से DC में और यह यहाँ पे एक Contactor लगा हुआ है यह Contactor के थ्रू होते हैं यह Contactor 3 यह C3 हमने इसको Mention नहीं किया है तो हम इसमें C3 लिख देते हैं तो यह Contactor है C3 तो यहाँ से Contactor 3 से होता हुआ यह Motor में चले जाते है Motor की किसी 2 winding में यह Enter कर जाते हैं और वहाँ से इसमें ब्रेक लग जाता है तो हमने इसमें यह सारा प्रोग्राम दिया है कि अगर आपको ऐसा इसमें निसान दिखाए दे तो वह NC है और ऐसा निसान यह NO है और यह R जो है वह Relay है C जो है वह Contactor है T जो है वह टाइमर है और FWD जो है ना Forward यानि आगे चलने वाला प्रोग्राम है और REV यानि Reverse पीछे चलने वाला प्रोग्राम है तो इसको आप अच्छे से समझ सकते हैं तो सबसे पहले हम 25 वोल्ट देख लेते हैं यहां से कहां चला गया यह पहले तो 0 वोल्ट 0 वोल्ट दोनों में जाएगा और वो सेम ही रहेगा यह बीच की जो है दोनों वाइंडिंग यह सेम ही रहेगा इसमें से 2 तार निकलेगे 0 वोल्ट के एक चला जाएगा 60 वोल्ट ब्रेकिंग के लिए और एक चला जाएगा आपका 0 वोल्ट यहां पे जो 25 वोल्ट के उपरेटिंग सिस्टम है उसके लिए तो सबसे पहले एक इसमें से चला गया है यहां पे 0 वोल्ट यह आपके इंडिकेटर में और इंडिकेटर में सिदा फिर यहां से 25 वोल्ट जो निकला वो भी आपका चला गया है तो यहां तक यह 25 वोल्ट उपरेट हो गया और यह इंडिकेटर चल गया तो अगर over voltage या under voltage हो जाए तो उसमें ये machine को बंद रखता है और machine को safe रखता है तो उसके लिए लगा रहता है प्लस इसमें single face preventer भी include रहता है तो वो इसका भी काम करता है अगर एक face नहीं भी आया है तो वो भी तब भी इसको बंद कर देगा इसके बाद emergency लगा रहता है तो V contactor 2 के NC से होता हुआ और यह 23 नमबर तार है यह 22 नमबर तार भी हमने इसमें mention करने की कोशिस की है तो contactor 1 और 2 दोनों के NC से होता हुआ और NC का यह समझ लें कि जिसके NC से जाएगा तो वहां से वो बंद होने की गुंजाइस रखता है अगर इन में से कोई साभी चलेगा तो contactor का इसका program जहां पर जा रहा है यह बंद हो जाएगा तो यह NC इसको बंद रखने की हिम्मत रखते हैं यह आप ध्यान रखें तो contactor 1 और 2 जब तक यह बंद रहेगे इसके NC से होती हुए supply जाती रहेगी और यह timer में जाएगी timer के NC से होता हुआ यह timer 2 का NC है जो breaking का timer है तो यह direct पहले timer में जाएगी और timer के NC से होती हुए तब जाके C3, contactor 3 जो break का contactor है यह वाला तब जाके इसकी operating qual में A1, A2 में चली जाएगी A2 में हमने 0V पहले से ही दे रखा सब में आप यह देख सकते है 0V इसमें सब में पहले से ही आया है तो अब इसमें break का आपने आच्छ के A1 में और timer को operate होने में लगता है आदा second, 0.5 second का program रहता है इसका और तब तक यह NC से supply देता रहता है और इस contactor को चालू रखता है, contactor 3 को, तो contactor 3 की operating qual है, यह सारी की operating qual ही है, यह contactor 3 की operating qual है, तो इसमें चालू होने में आदा second लगेगा, जब यह चालू हो जाएगा तो यह संपर्क तूट जाएगा और यह contactor बंद हो जाएगा, जब यह timer चालू हो जाएगा, आदा second के बाद तो यह संपर्क तूट जाएगा, और फिर यह contactor बंद हो जाएगा, तो आदा second के लिए break लगेगा, तो break का आपकी समझ में यह आ गया, आप forward का देख लिते हैं इसम से हम operate करते हैं खड़े होंगे तो इसमें से यहां से emergency से हमें यह पूरा कहां पर मिला supply एक तो में reverse में मिला एक forward में मिला तो यह आपस में लूप रहते हैं तो यहां से emergency से पार होके reverse के push बटन में forward के push बटन में यह supply चली गई और यहीं से फिर यह नीचे के प्रोग्राम में चली जाती है फॉरवर्ड का यह हम देख लिते हैं पहले फूट स्विच को देख लिते हैं तो यह जो सप्लाई पार होके आई है इसी से ही हमारा यह पूरी लाइन है इसी में से ही सारे के सारे ही जाते रहेंगे और यह क्रोस है तो वह इससे टच नहीं है वह अलग है तो यहां से हम देख लेते हैं इस सप्लाई से जो एमेर्जेंसी से पार होके आई है तो हम पहले यह ले लेते हैं फुट स्विच इसी लाइन से एक नमबर तार से यह फुट स्विच आया और फुट स्विच एक नमबर ता ने से आप यह देख सकते हैं कि यह supply जब relay 1 यहाँ से ओपरेट हो जाएगी तो relay 1 को supply यहाँ से मिलने लगेगी इसका अन ओन हो जाए गयी तो आप यह ना समझे कि हमने foot switch को एक बार दबा दिया और relay operate हो गई और यह holding supply इसको यहां से मिलने लगी ऐसा नहीं है इसकी holding supply से इसकी operating qual का कोई मतलब नहीं है यहां से हम जब तक foot switch दबा कर रखेंगे तबी तक R1 operate रहेगी इसका ऐसा program है foot switch से अगर pair हटा तो यह समझो machine बंद हो जाएगी तो जब तक हमने इसको दबाय रखा तो R1 operate है और R1 के यहां से operate होने से यह NO connect हो जाएगा और इसमें R2 के NC से होता हुआ और C3, C2 के NC से होता हुआ NC का हमने पहले भी आपको पताएगी यह समझेगी यह इस program को बंद करने की हिम्मत रखते है कि जब तक यह NC है तभी तक यह program चलेगा C1 का यानि contactor 1 का forward का अगर इन में से कोई सी एक चीज operate है तो यह connection यहां से हट जाते हैं और यह program नहीं चलता है तो यह तीनों program यहां पे बंद मिलेंगे और यह चालू मिलेगा तभी जाके यह C1 operate होगा तो R1 relay 1 का यहां से supply आगे 25 volt फिर इसके NC से पार हो गई contactor 3 और contactor 2 के NC से पार हो गई तभी जाके इसके A1 में जाएगी contactor 1 के तब जाके contactor 1 operate होगा तो यहां तक आपकी समझ में आ गया होगा कि foot switch हम ने दबाया relay ने यहां से supply ली और इसके NC से R2 के NC से C3 के यानि contactor 3 के contactor 2 के NC से यह supply पार होती तब जाके contactor 1 में पहुचेगी और machine forward यानि आगे चलेगी तो यह आगे का program हो गया इसके अलावा यह तो foot switch का हो गया इसके अलावा यहां पे push button का roll देख लो आप forward का push button का देख लेते हैं forward का push button यहां से supply हमें मिलने लगी जब हम push button दबाएंगे तो forward आगे चलाने वाला बटन है ध्यान रखें तो यह supply यहां से पार होती ली इस line से इसका कोई मतलब नहीं है और इस line से भी कोई मतलब नहीं है यह supply सिद्धी यहां पहुची है और R1 यानि relay 1 का जो NO है उसे पार करके क्योंकि relay 1 का NO काम करता है foot switch के साथ में और यह यहां पे NO के बाद में लगी है तो R2 का NC C3 का NC C2 का NC यह सब program होते हुए जब तक हम button को दबा के रखेंगे तब ही तक यह contactor चलेगा नहीं तो नहीं चलेगा अगर हमने यह button दबाना छोड़ दिया तो यह contactor नहीं चलेगा तो इसमें auto का नहीं है यह manual program होता है फिर इसके बाद में हम देख लेते हैं कि जब हम इसको गुमाते हुए यहां से हमने दबा के रखा या फिर foot switch हमने दबा के रखा और वो machine यहां पर proximity sensor पर पहुँच गई तो यह एक किसम का metal detector ही होता है जब इसके सामने में locator pin जाता है तो यह on हो जाता है तो इसका NC point है यह यह no point है यह no point है यह no point है यह no point है यह खुला हुआ है तो हमने यहां पर समझाएगी जो खुला point है यह no है normal open यह खुला हुआ तो proximity sensor जब on होगा तो यहां से यह supply on करेगा और यह किसको operate करेगा R2 को relay 2 को और relay 2 interlock किसको करती है यहां पे C1 को तो अगर यह operate हो गई यहां पे जब proximity sensor on होगा तो यह R2 operate हो जाएगी और इसके operate होने से क्या होगा C1 contactor 1 का संपर्गी यहां से तूट जाएगा और यहां से जब संपर्ग तूटेगा तो यह तो बंद हो जाएगा और यह R2 operate होगी तो R2 यहां पे देख लो फिर यह hold हो जाएगी यहां पे यहां से यह जो इसका reverse वाला जो push button है उसमें एक तो NO point लगा रहेगा और एक यह NC लगा रहेगा तो उसके NC point से यह R2 hold हो जाएगी यहां से supply लेने लगेगी और R4 के NC से इसको अगर बंद कर सकती है R2 को तो वो है R4 तो यह कब बंद होगी R2 जब बंद होगी जब R4 operate होगी तो R4 में वो हिम्मत है कि R2 को operate होने से बंद कर सके तो R4 के NC से होती हुई यहां पर यह supplies को मिलने लगी तो यह नि proximity sensor ने अपना एक बार काम कर दिया तो फिर वो अपने आप ही यह चलने लगी यहां से तो इसमें यह reverse आने लगी यहां पर और reverse आते आते फिर इसका program आप देख सकते हैं R2 का यहां से यह manual भी program है यहां से तो यह auto में हो गया इसका program यहां से अगर हम manual प्रेस करेंगे तो यह इसका संपर्क तो तोड़ देगी यहां पर जो R2 को supply मिलती है hold होने के लिए इसका संपर्क यह यहां से तोड़ देगी और यहां से reverse का manual push button दब जाएगा तो आपने देख लिए R2 का operating system आपने देख लिए तो R2 operate तो हो गई लेकिन contactor 2 चला कब है वो यहां से आप देख लो तो इसमें से जो supply गई है तो यह तो आपकी manual वाली हो गई यहां पे और जो इसका जो काम है R2 का वो यहां से operate हुआ है तो यह R2 जब on हुई है यहां पे तो R2 R1 को हमने foot switch से on किया हुआ है आप ध्यान रखे R1 को हमने foot switch से on किया हुआ है तो यह on है और यह on है तो इसको supply मिल गई और R2 on हो गई proximity sensor से R2 operate कर दिये proximity sensor ने तो R2 और R1 दोनों से supply अब पार हो गई है तो अब यह contactor 1 और contactor 3 तो contactor 1 है forward का यह C1 और C3 है यह break का तो इन दोनों के NC से होती हुई और R3 के NC से होती हुई अब आप यह समझें कि अगर इस contactor को कोई बंद कर सकता है तो वो R3 है R3 इस contactor को बंद करने की हिमत रखती है तो इसमें से इन तीन के NC से होती हुई यह चली जाएगी supply CD timer में तो timer होता है reverse का जिसमें कि वो उसको आदा second तक hold करके रखता है आदा second के बाद वापस आने देता है तो आदा second यह कैसे hold रखेगा क्योंकि यह on delay timer है इसमें तो जब यह on होगा आदा second के बाद तभी जाके यह NO का संपर्क जुड़ेगा और तब जाके यह contactor 2 operate होगा तो आदा second यह timer इसको hold करके रखेगा C2 को यानि अभी रोक के रखेगा कि भई आदा second तो रुख जा भी अभी जब मैं हर जन्डी दूँगा तभी जाके आगे चलना तो यह पीछे चलने वाड़ा है reverse का contactor है forward का contactor अभी बंद है क्योंकि प्रोग्राम इसका यहां से इसको मिल चुका है और इसने जब R2 ओपरेट हो गई है तो समझो यह प्रोग्राम बंद हो चुका है क्योंकि R2 के NC से हमें यह प्रोग्राम बिला हुआ है तो फिर टाइमर ने जब आदा second में on हुआ तो टाइमर ने C2 को ओपरेट कर दिया और C2 ओपरेट हो गया है और C2 हमने बताया कि R3 वो आइटम है जो इसको चलने से रुकेगा तो यहां पर हम देख लेते हैं कि जब वो home position पे पहुँचता है home position में भी proximity sensor लगा हुआ है यह H proxy जो हमने लिखा है यह home position का proximity sensor है तो जब वो home position की जगए यहां से machine starting में चलती है वहीं पहुच जाती है तो यह home position का proximity sensor है यह इसको बंद करता है और जैसे ही यह on होता है वहां पे जब locator pin पहुचती है तो वहां पे यह फिर on हो जाता है और on होके यहां से यह संपर्गी जब जुड़ जाएगा इसका यह no point है तो यह no point जब जुड़ जाएगा तो यह क्या करेगा C1 जो की पहले से ही बंद पड़ा हुआ है contactor C1 इसके NC से होता हुआ R3 को operate कर देगा और R3 हमने आपको यहीं पे बताया कि R3 वो item है जो C2 को बंद करेगा तो जैसे ही R3 को यहां से supply मिलनी शुरूई R3 operate हो गई और R3 में हमने आपको बताया दिया कि R3 में वो हिम्मत है जो C2 को बंद करेगी तो C2 यानि contactor 2 यानि reverse का यानि machine को पिछे जब चलती है तो वो reverse contactor चलाता है और वहां पे उसको चलने से वो बंद कर देगी क्योंकि वो home position पे पहुँच चुकी होगी इसके बाद में अब इसको ये proximity sensor तो एक ही बार काम करता है लेकिन उसको फिर holding supply कहा से मिलती है R3 के N9 से क्योंकि proximity sensor के आगे जो locator फिन आती है वो सिर्फ कुछ देर के लिए आती है लेकिन उसके बाद में फिर उसको supply मिलती है इसके N9 से तो दोस्तो R3 ने बंद कर दिया है contactor 2 के program को अब R3 operate रहेगी क्योंकि यहां पे R3 को यहां से holding supply मिल रही है और यह R3 यह contactor 1 भी बंद पड़ा है तो यह supply इसको मिलेगी यहां से तो अब जब हम यहां पे इसको यह देखते हैं कि R1 जो की हमारा यह इसको इसने operate किया हुआ है तो जब तक हमने इसको operate किया हुआ है तो तब तक तो यह यहां से supply नहीं मिलेगी तो जब हमने इससे pair हटा लिया तो अब इसको R1 के NC से भी supply मिलेगी और R3 के NO से होती हुई इसमें R4 को operate करेगी यह तो जब हम इससे pair हटा लेंगे foot switch से तो यह supply यहां से मिल जाएगी R1 के NC से और R3 जो की operate है क्योंकि उसने contactor 2 को बंद किया हुआ है तो R3 के NO से supply हो जाएगी और यह R4 को operate कर देगी क्योंकि R4 इसमें interlock करती है इसको R2 को यह R2 को operate नहीं होने देगी यहां से क्योंकि जब तक R4 operate है तो R4 ने interlock किया हुआ है R2 को R2 नहीं operate हो पाएगी जब तक यह R4 चालू है तो R4 हमें यहां पर R2 को यानि Relate 2 को जो कि reverse के contactor के लिए लगती है इसको operate होने से मना करती है तो यह प्रोग्राम यहां तक पुर हो जाता है break का हमने आपको बता दिया था क्योंकि अब जब तक यह operate रहेगी तक यह machine वापस दुबारा नहीं चल सकती है क्योंकि इसका program बंद किया हुए तो अब यह आगे ही चलेगी जब हम इसको दबाएंगे तो R1 operate होगे तब दुबारा से यह program शुरू होगा तभी जाके चलेगी वापस पिछे अपने आप नहीं आएगी ऐसे दबाने से break system का हमने पहले ही आपको बता जाता program एक बार फिर बता देते है VPR के ज़स्ट बाद में ही यह program चल जाता है यहाँ पे और यह ऐसे supply जाती हुई 25 वोल्ट यह यहाँ पे चले जाती है और यह contactor 1, contactor 2 के NC से होती हुई तब जाके supply आती है timer में और timer में जब आती है तो timer के NC से जाती है contactor 3 में तो यह timer जब तक on होगा क्योंकि NC से ली हुई है तो डिरेक्ट चली जाती है supply इस में तो जब तक यह on होगा आदा सेगेंड में तब तक आदा सेगेंड तक यह break का contactor on रहता है तो यह program हमें उम्मीद है कि आपकी समझ में जरूर आया होगा दोस्तों तो please हमारे चैनल को SK Electrical को subscribe जरूर करें क्योंकि इस पर ऐसे ही आपको interesting वीडियो चाहे वो electrical हो चाहे mechanical हो आपको मिलती रहेगी तो please हमारे चैनल को subscribe जरूर करें और हमारी वीडियो को like भी जरूर करें क्योंकि आप देख सकते हैं कि इसमें इतना सारा कुछ करने में बहुत मैनत लगती है दोस्तों बहुत time भी लगता है तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद